पेश श्री गंगानगर हर्मानगर की टॉप टैन प्लस खबरें श्री गंगानगर लोग सबा सांसा निहाल चन ने कहा है कि डेरा ब्यास के लिए सीधी रेल काड़ी मिलने से शेत्रवासियों की बरसो पुरानी मांग पूरी हुई है आगे भी शेत्र की रेल सेवाँ में बढ़ोतरी के प्रयास चारी रहेंगे वे बुद्वार दोपहर को सुर्दगर रेल स्टेशन पर डेरा ब्यास के लिए शुरू की गई स्पेशल ट्रेन को हरी जंडी दिखाने से पूर्व उपसी जन को संबोधित कर रहे थे पंजार से लगते गहां साधुवाली के पास बुद्वार सुबे लोग परिवहन सेवा की बस वे पिकप जीप में बिलंथ हो गई जिसमें कई लोग घायल हो गई घने कोहरे के कारण होई दुर्गटना में दो दर्जन से अधिक लोग घायल हो गई यहां साधुवाली पुल से नीचे उतरने के बाद पेटरोल पंग के पास उस समय हुआ जब श्री गंगानगा से डीजल भरवाने के लिए बस चौर रही थी रायसान लोग परिवहन के बस चौरक ने लापरवाही से अन्य वाहनों को ओवर्टेक करते हुए रॉंग साइड में जाकर सामने से आ रही पिकप में टकर माद पिकप में किन्नू बात की लेवर सवार थी श्री गंगानगा सहीत आसमुचे इलाके में मकर संक्रांती का परव मनाया जा रहा है बीती मध्यरात्री को सुर्य मकर राशी में प्रवेश्ट कर उतरायन हो गए सुर्य के मकर राशी में प्रवेश्ट के साथ ही मलमास भी खत्म हो गया है इसी के साथ एक महिने से थमा विवाह, शादी और अन्य मांगली कार्यों का सिलसिला शुरू हो गया है सुर्य देव ने धनु राशी को छोड़ कर बीती राद एक बचकर 38 मिनट पर मकर राशी में प्रवेश किया मकर संक्रांती का पुन्य काल के दोरान गुद्वार को लोगों ने स्नान कर दान पुन्य किया पतंगबाजी में सिंथेटिक चाइनीज मांज़ा का उपयोग करने वे विक्री पर प्रतिबंध होने के बार जू जिले भर में लोगों ने जम कर इसका उपयोग किया लेकिन पुलिस ने श्री गंगानगर जिले भर में एक भी दुकान पर छापे मारे नहीं की जैपुर में मकन संक्रांती पर चाइनीज मांज़ा के उपयोग से सैंक्रो पक्षियों की मौत हो गई श्री गंगानगर जिले में बुदवार को एक बार से लोग शीत लेहर से रूबरू हुए आज बेहर ठंडा दिन रहा गने कोहरे और शीत लेहर के कारण जन जीवन बुरी तह से प्रभावित रहा बुदवार को देश के मैदानी भागों में पिलानी सबसे ठंडा शेहर रहा जबकि श्री गंगानगर की गिंती सरवादिक ठंडे शेहरों में छटे नंबर पर हुई शीत लेहर के कारण लोग कम कपाते रहें काई मेट उनुसार श्री गंगानगर में नियून दमतापमार 3.4 लिक्री से happiness रहा श्री गंगर अगर में पंचाय समीती आमचुनाव 2020 के प्रथम चुरण में श्री विजय नगर पंचाय समीती शेत्र की 29 ग्राम पंचायतों में सरपंच व्यपंच पत के लिए मदान 17 जन्वरी को होगा मदान संपन करवाने के लिए जिला मुख्याले के डॉक्टर भीमरा अमबेटकर सरकारी कॉले से कल गुरुवा को मदान दल रवाना होंगे इसके लिए जिला प्रशासन ने तमाम तैयारियां पूरी कर लिए है श्री गंगानगर में हर्मानगार रोड स्थित जिला परिवहन कारेले परिशन में सीज किया गया ट्रॉक चोरी हो गया इस समन में सदधाना पुलिस ने हर्दीब सिंग के खिलाफ चोरी करने के आरोप में मुकदमा दर्च कर लिया है जानकारी के अनुसार डीटियो ऑफिस के सुरक्षागार नथुराम ने मुकदमा दर्च करवाया है कि डीटियो ऑफिस परिशर में इसीज किया हुआ एक ट्रॉक खड़ा था जिसे हर्दीब सिंग ने चुरा लिया पुलिस ने मुकदमा दर्च करके जान शुरू कर दी है उपजिला ने वाचना दिकारी डॉक्टर गुंजन सोने ने बताया कि प्रथम चरण वेतिती चुराण के पंचार चुनाव के लिये नुक्ट असलम शेर खान कल गुरुवार को श्री गंगा नगर आएंगे उनकी देखेक में चुनाव संपन होंगे श्री गंगा नगर में पंचाय चुनावों को देखते हुए पुलिस ने अवैद रूप से शराब निकालने वाले लोगों के खिलाफ करवाही की है हिंदु मलकोर थाना सी आई मजीद खान ने बताया कि सूचना मिली थी कि गाउं 500 LNP गंगनहर पिटर के पास खद्यानों में बड़े फहमाने पर अवैद रूप से शराब निकाली जा रही है पुरी पुलिस टीम को लेकर छापा मारा गया यहां शराब निकालने के लिए तैयार की गई, 17 भटियों को नस्ट किया गया, साथ ही जमीन में गाड़े गए 40 ड़मों को जेसी भी मशीनों के साहता से निकाला गया और इसमें रखे 1000 लिटर लाहम को मौके पर ही नस्ट कर दिया गया 17 लिटर शराब बरामत की गई है श्री गंदानगर में गोल बजास्थित एक खाली भूखंड से बसात का पानी जाने के कारण गिरी दुकान में करीब 7 साल पहले आग लगने की घटना भी हो चुकी है कल दुकान गिने के बाद प्रभावी दुकानदार ने पड़ोसी खाली भूखंड मालिक के खिलाफ कोतवाले में मुकतमा दरच करवा दिया इसके बाद दोनों पक्षों में समझोते के प्रयास शुरू हो गए घटना को लेकर व्यापारियों में आक्रोश है प्रभावी दुकानदार को नुक्सान का मुआवज़त दिलाने के मांग को लेकर व्यापारियों दो फैर बाद जिला कलेक्टर से मिले खबरे अभी और भी है जायेगा नहीं बस छोटा सब्रे सांदो बॉर्डर टाइप्स हर कां, हर शहर, कोने कोने की खबर हर वर्ग, हर शेत्री की न्यूज और व्यूज दिन भर की ताज़ा खबर उन्नी ओन सांदो बॉर्डर काइप्स चुनावर डाइप की चार दीवारी निमान के लिए बज़डी से भरा ट्रक सुबह चार बजे के लगभग विधित लाइन के जूलते तारों से टकरा गया इसे ट्रक के कैबिन में आग लग गई और वहां अफ्रा तक्री मज गई लोगों ने पास में स्थीत विधित पावर हाउस को सुचित कया तो करमचारियों ने तुरंत विधित लाइन को कट कर दिया बज़डी उतारने वाले मजदूरों ने बज़डी वे मिट्टी डाल कर आग पर काबू पाया श्री गंगालगर जिले में बीते सुमवार को बारिश के बाद सड़कों पर बने गड़ों ने आमजन के परिशानी बढ़ा दी है इन गड़ों की वज़े से आवगमन भी प्रभावित हो रहा है बुधवार सुब एक स्कूली टेंपो गड़े में फंस किया चौला की सालधानी से टेंपो नहीं पड़का बारिश के बाद बुधवार तक कई जगों पर पाने की निकासी नहीं हो पाई है इस वज़े से जहां एको सड़के शदिक रस्त हो रही है वहीं दूसरी ओर सड़कों पर बने गड़े हासो को नियोता दे रहे है रासान हाइकोर्ट के आदेश से बाजी, फिर संगरिया नगरपालिका के अधिशयासी अधिकारी सतयनराण स्वामी के पक्ष में पलड़ गयी है हाइकोर्ट ने मंगलवार को सार्गन अधेश ज़ारी के स्वामी के तबादले पर रोक लगा दी है अरिशासी अदिकारी स्वामी ने संगरिया पालिका में 3 अक्टूबर को कारेभार समाला था। उन्हें 24 दिसंबर 2019 को APO कर दिया गया था। उन्हें DLV जैपुर में उपस्तिती देने के आदेश दिये गए थे। लेकिन स्वामी ने इस आदेश को हाई कोर्ट में इस आधार पर चिनोती दी कि उन्हें राजनितिक कारणों से हटाया जा रहा है। श्री गंगा नगर शेत्र में पिछले 10 दिनों में दो बार बरसाद के बाद सबजी मंडी में आलू प्याज के आवग प्रभावित हुई है। करन दोनों का मुल्य भी स्थिर चल रहा है अक्सर बरसाथ के कारन मंडी में फलसबजी की आवग भी प्रभावित रहती है ऐसा ही बीते दस दिनों के दोरान दो बार हो चुका है तीन दिन पहले हुई बरसाथ के बाद मंडी में आलूवे प्याज के आवग कम हो रही है साने मंडी में बुद्वार को माद 150 क्विंटल ही प्याज के आवग होई है जबकि शुकरवाश अनिवाद तक ये 400 क्विंटल से अधिक चल रही थी श्रेगंगा लगर में रेल्वे स्टेशन समेथ बिका ने रेल मंडर के सबी स्टेशनों पर रेल्वे फाग जल ही यात्रियों को बड़ी सोगात देने जा रहा है इसकी बतलत स्टेशन पर मौजूद यात्री अभी यूटियस मोबाईल एप का इस्तिमाल कर टिकट बना सकेंगे रेल्वेस के लिए स्टेशनों को बार्पोड लैस करेगा इसमें अनारक्षित टिकट काउंटर के पास दिवारों और स्टेशन परिशन में इन्हीं जगर जगर लगाया जाएगा इसको स्कैन कर यात्री यूटियस एप के माध्यम से टिकट करा सकेंगे श्री गंगा नगर जिले के जिन ग्राम पंचायतों में अभी पंचाय चुनाव के लिए नामांखन पत्रही दाखिल नहीं हुए उन पंचायतों में भी मदाताओं में शराब बढ़ने की सूचनाए जिला प्रशासन को मिलने लगी है आदेजन शिकायत करता लोग शराब बढ़ने की सूचनाए अभी से दे रहे हैं जिला प्रशासन को मंगलवार को श्री गंगा नगर पंचाय समीती की ग्राम पंचायत तीनी छोटी में भावी उमिद्वारों की ओर से मदाताओं को शराब बातने की सूचना मिली थी श्री गंगा नगर नगर विकास नयास की सचीव हरी तमक और सुरदगड एडियम का अतरिक्त कारेभार समा पा गया है इसके लिए जुलाक लगता है श्री प्रसाद में दन नकाते ने आदेश जारी कर दिये हैं गरतलब है कि सुरदगड एडियम का पद लंबे समय से रिख्त चला रहा था राजे सरकार ने यहाँ एडियम की निउपती नहीं की ऐसे में सरकारी कामकास भावित हो रहा था घरसाना पुलिस ने रोडवेज के एक परिच्वालक की रिपोर्ट पर मार पीट कर टिकट की राशी छीनने के आरोप में मुकत्मा दर्च किया है जानकार के अनुसार रोडवेज जीपो अनुफगर के परिच्वालक शीर परकाश ने बताया कि घरसाना में उसके साथ चिमनलाल वेशेर सिंग ने मार पीट की तथा टिकट की राशी के 8,031 रुपए छीन लिए घर में घुसकर मार पीट कर 35,000 चोरी करने के आरोप में मुकत्मा दर्च किया गया है श्री गंगा नगर जवाहर थाना पुलिस ने बताया कि सोमपाल के घर में संतोष रामजी लाल आये और सोमपाल के साथ मार पीट की तथा घर में रखे 35,000 बच चुरा ले गए इस समन में पुलिस ने मामला दर्च कर लिया है श्री गंगा नगर में सिवरेश की पाइप पर डाल रही L&T कंपनी के याड में कॉपर प्लेट विरोडे चोरी हो गई है इस समन में सर्दर्थाना कुलिस ने कुल्दीप की रिपोर्ट पर अग्यात वेक्ति के खलाब मकदमा दर्च कर जान शुरू कर दी है जान करी के अनसार L&T कंपनी की साठ कॉपर प्लेटें वे साठ कॉपर रोड कंपनी के नाथावाला याड से कोई अग्यात वेक्ति चुरा कर ले गया पुलिस ने घटना स्थल का मौका मुआएना किया सांध्य बॉर्डर टाइम्स अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्यपुन खपरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SPT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर